आज के इस video में बताने वाला हूँ कि अपने restaurant के लिए बहुत ही अट्रैक्टिव सा website कैसे बनाते हैं ताकि अपने यूज़र को अपना जो मेन्यू कार्ड है उसे दिखा सकें या किसी भी यूज़र को ये परमिशन दे सके कि वो अपने घर से ही अपना सीट को रिजर्व कर सके। अपने फूड शॉप के लिए भी बहुत ही अट्रैक्टिव सा website बना सकते हैं। तो सबसे पहले दोस्त आप website देख लीजिए, उसके बाद हम लोग आगे बढ़ेंगे। तो यहाँ पे दोस्त आप देख पा रहे हैं, मैं यहाँ पे एक website को ओपन कर रखा हूँ जो कि restaurant के लिए website है। अगर आपका फूड शॉप है, किसी भी तरह का शॉप है फूड से रिलेटेड, तो दोस्त आप इस website को बना सकते हैं। बहुत ही अट्रैक्टिव और बहुत ही कूल डिज़ाइन है। अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे अपने restaurant का यहाँ पे डिटेल्स आ जाता है, अबाउट अस आ जाता है कि आपके restaurant के अंदर क्या है। और यहाँ पे कुछ अपने मेन्यूज़ के बारे में यहाँ पे मेंशन कर सकते हैं कि आपका जो मेन्यू है उसका क्या प्राइजेस है। और साथ में यहाँ पे और भी मेन्यूज़ आप यहाँ पे ऐड कर पाएंगे। और यहाँ पे जो भी आपका कस्टमर जो फीडबैक देंगे उसे आप यहाँ पे ऐड कर सकते हैं। और लास्ट में यहाँ पे आपका कुछ ब्लॉग सेक्शन आ जाएगा जो कि आप कोई ब्लॉग व्लॉग लिखेंगे तो वो यहाँ पे मेंशन कर सकते हैं। और साथ में लास्ट में यहाँ पे आपका फूटर सेक्शन आ जाएगा जो कि आपका restaurant का एड्रेस होगा, जो भी आपका फूड शॉप है उसका एड्रेस होगा और यहाँ पे आपका कॉन्टैक्ट डिटेल्स होगा। तो कुछ इस तरह से अगर आप भी website बनाना चाहते हैं तो दोस्त आप इस video को अंत तक जरूर देखिएगा। मेरा नाम रंजन कुमार है और आप देख रहे हैं URU Web। तो चलिए दोस्त शुरू करते हैं। तो सबसे पहले दोस्त मैं आपको बता दूं कि अपनी website बनाने के लिए अपने को क्या क्या चीज़ की रिक्वायरमेंट पड़ेगी। सबसे पहले एक डोमेन नेम की रिक्वायरमेंट पड़ेगी, जो कि आपका जिस भी नाम से restaurant है या फूड शॉप है उस नाम को अपने को ऑनलाइन एक रजिस्ट्रेशन करना पड़ेगा। उसके बाद अपना जो भी डेटा होगा, जो जैसे कि आप अपने restaurant के लिए जो स्पेस लिए वैसे ही नेट पे भी एक अपने को स्पेस लेना पड़ता है जहाँ पे अपना डेटा स्टोर होता है। जो भी अपना इमेजेस होगा वो ऑनलाइन स्टोर होगा। उसके लिए दोस्त आप सर्च कर सकते हैं गूगल पे होस्टिंग, तो बहुत सारी ऐसी होस्टिंग कंपनी मिल जाएगी जहाँ से आपको दोनों चीज़ मिल जाएगा, होस्टिंग स्टोर भी मिल जाएगा और साथ में आपको डोमेन नेम भी मिल जाएगा। लेकिन दोस्त अगर आप मेरा रिकमेंडेशन चाहेंगे तो मैं आपको बताऊंगी कि दोस्त आप होस्टिंग डॉट इन पे आ जाइए, यहाँ पे बहुत ही बेहतरीन आपको सर्विस मिलता है, होस्टिंग मिलता है, साथ में आपको डोमेन नेम भी यहाँ पे फ्री में मिल जाता है। यहाँ पे रेटिंग की बात किया जाए तो ट्रस्ट पायलट पे यहाँ पे पच्चीस हज़ार एक सौ अंठावन रेटिंग है, जो कि फोर पॉइंट सिक्स का एवरेज रेटिंग है। और यहाँ पे गूगल पे भी 4.8 का रेटिंग है। ऐसे ही इनका जो सर्विस है बहुत ही बेहतरीन है। यहाँ पे अगर आपको कोई प्रॉब्लम आता है तो आप इनसे 24 घंटे यहाँ पे सपोर्ट ले सकते हैं। और इनका जो प्लान है बहुत ही बेहतरीन, बहुत ही कम प्राइस आपको यहाँ पे कम प्राइस में आपको बेहतरीन होस्टिंग यहाँ पे मिल जाता है। आप यहाँ से एक सौ उनचास रुपये पर मंथ के हिसाब से शुरू कर सकते हैं। आपको एक सौ उनचास रुपये में आपका जो जितना भी इमेजेस होगा आप उसे अपलोड कर सकते हैं। आपको इतना स्पेस मिल जाता है जहाँ पे आपको सौ G B S S D storage मिल जाता है। और साथ में दोस्त मान लीजिए कि अगर फ्यूचर में एक दो और website को अगर आप क्रिएट करते हैं तो आपको अलग से होस्टिंग बाय करने की जरूरत नहीं पड़ेगा, क्योंकि दोस्त आप यहाँ पे सौ website यहाँ पे होस्ट कर पाएंगे। और साथ में यहाँ पे अनलिमिटेड बैंडविड्थ मिलता है। और यहाँ पे आपके restaurant के लिए, आपके फूड शॉप के लिए जो भी एक्सटेंशन का आप डोमेन नेम बाय करेंगे आपको यहाँ पे फ्री में मिल जाएगा।
आप यहाँ पे से फ्री में एक डोमेन नेम भी क्लेम कर सकते हैं। अब यहाँ पे एक सौ उनचास का जो प्लान है, अगर दोस्त आप चाहते हैं कि इसमें भी आपको 20% का एडिशनल डिस्काउंट मिल जाए तो इसके लिए दोस्त आपको क्या करना है कि जो आप वीडियो देख रहे हैं ना, उसी वीडियो के नीचे थोड़ा सा आपको आना है और यहाँ पे दोस्त आप देखेंगे कि यहाँ पे गेट इंस्टेंट 20% ऑन होस्टिंग का एक लिंक मिलता है। आपको सिर्फ इस लिंक पे क्लिक करना है और यहाँ पे जो कूपन कोड होता है ना, ऑटोमेटिक यहाँ पे अप्लाई हो जाता है। अब दोस्त यहाँ पे क्या करना है कि जो एक सौ उनचास वाला यहाँ पे प्लान दिख रहा है ना, अब यही सेम प्लान आपको 119 में मिलेगा। अब यहाँ पे जैसे ही ऐड टू कार्ट पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे ऑटोमेटिक जो 20% का एडिशनल डिस्काउंट कूपन है ना, वो ऑटो अप्लाई हो जाएगा। अब यहाँ पे हम लोग देखेंगे, अब यहाँ पे एक सौ उन्नीस रुपया हो चुका है, जो कि एक सौ उनचास वाला जो प्लान था। अब यहाँ पे आप कोई भी प्लान बाई करेंगे ना तो उसमें आपको 20% का एडिशनल डिस्काउंट तो मिल ही जाएगा। अब यहाँ पे अगर हम लोग नीचे में आएंगे तो दोस्त आप देखेंगे कि यहाँ पे 20% का डिस्काउंट कूपन अप्लाई हो चुका है, जो कि एक हज़ार उनतीस रुपये का डिस्काउंट हो चुका है। और यहाँ पे जो टोटल प्राइस पड़ता है छः हज़ार सात सौ इक्यावन रुपया। अब छः हज़ार सात सौ इक्यावन रुपये में ना दोस्त आपको चार साल के लिए होस्टिंग मिलता है और साथ में दोस्त आपको तीन महीने और एक्स्ट्रा आपको यहाँ पे फ्री में मिलता है, यानी अड़तालीस नहीं, यहाँ पे इक्यावन महीने के लिए आपको होस्टिंग मिल जाता है। अगर दोस्त आपका बजट कम है तो दोस्त आप यहाँ पे चौबीस महीने के लिए होस्टिंग बाई कर सकते हैं। इसमें भी दोस्त आपको एक डोमेन नेम फ्री में मिल जाता है। अब यहाँ पे चौबीस महीने के लिए दोस्त आप बात करेंगे तो यहाँ पे चार हज़ार पचपन रुपये में आपको होस्टिंग मिल जाता है और यहाँ पे भी ट्वेंटी परसेंट का एडिशनल आपको डिस्काउंट मिल जाता है। अगर आप यहाँ पे अगर मान लीजिए इससे भी आपका बजट कम है तो दोस्त आप एक साल के लिए होस्टिंग बाई कर सकते हैं। लेकिन दोस्त अगर आप मेरा रिकमेंडेशन चाहेंगे तो दोस्त मैं आपको बताऊंगा अगर आपके पास बजट कम है तो मिनिमम चौबीस महीने के लिए होस्टिंग लीजिए या तो अड़तालीस महीने के लिए होस्टिंग लीजिए, क्योंकि रिन्यूअल जो प्राइस होता है ना बहुत महंगा पड़ जाता है। अगर आप एक साल के बाद रिन्यू कीजिएगा तो ये वो इस, इस प्राइस में रिन्यू होगा आपका होस्टिंग, जहाँ पे आप एक सौ इक्यानवे रुपये के हिसाब से बाई करेंगे, लेकिन आपको यहाँ पे जो रिन्यूअल प्राइस होगा ना तीन सौ उनासी रुपये के हिसाब से रिन्यूअल होगा। अब यहाँ पे एक साल की बात करें तो यहाँ पे सत्ताईस सौ सात रुपये में आपको होस्टिंग मिल जाता है, यहाँ पे चार सौ बारह रुपये का आपको ट्वेंटी परसेंट डिस्काउंट मिल जाता है। तो दोस्त आप एक साल के लिए यहाँ से होस्टिंग बाई कर लीजिए और यहाँ पे आप फ्री में एक डोमेन नेम क्लेम कर लीजिए। उसके बाद चलते हैं दोस्त अपने होस्टिंगर के डैशबोर्ड पे। अब यहाँ पे होस्टिंगर के डैशबोर्ड पे आ चुके हैं और यहाँ पे हम करेंगे WordPress को इंस्टॉल। तो ये WordPress इंस्टॉल करने के लिए दोस्त यहाँ पे हम डोमेन सेलेक्ट कर लेंगे और यहाँ पे डोमेन सेलेक्ट करने के बाद दोस्त यहाँ पे इंस्टॉल WordPress का जो ऑप्शन आ रहा है ना, इस पे हम क्लिक कर देंगे। जब आप दोस्त होस्टिंग बाय करेंगे तो उसी समय ऑटोमेटिक सारा सेटअप हो जाएगा, आपका डोमेन नेम भी क्लेम हो जाएगा और उस पर आप WordPress भी आसानी से इंस्टॉल कर पाएंगे। अब यहाँ पे जो भी आपका restaurant का जो भी नाम हो आपको यहाँ पे नाम डाल दीजिए और यहाँ पे अपना ईमेल आईडी और यहाँ पे आपका यूजर आईडी बनेगा और यहाँ पे हम लोग पासवर्ड को क्रिएट कर लेंगे, जिस पासवर्ड से हम लोग आगे चल के लॉगिन करेंगे और यहाँ पे नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे और इंस्टॉल पे क्लिक कर देंगे। अब यहाँ पे थोड़ा सा टाइम लगेगा और अपनी वेबसाइट के ऊपर अपने डोमेन नेम के ऊपर यहाँ पे WordPress इंस्टॉल हो जाएगा। अब यहाँ पे WordPress इंस्टॉल हो चुका है तो दोस्तों अपने को क्या करना है कि यहाँ पे एडमिन पैनल पे हम लोग अगर क्लिक करते हैं ना तो यहाँ पे ऑटो रीडायरेक्ट होके अपना जो WordPress का जो डैशबोर्ड है ऑटोमेटिक यहाँ पे लॉगिन हो जाएगा। अब यहाँ पे हम लोगों का जो WordPress का जो डैशबोर्ड है यहाँ पे ऑटोमेटिक यहाँ पे लॉगिन हो चुका है। अब हम लोगों को क्या करना है कि दोस्त यहाँ पे सेटिंग्स पे आएंगे और यहाँ पे जनरल सेटिंग्स पे क्लिक कर देंगे। अब जनरल सेटिंग्स पे क्लिक करने के बाद दोस्त अपने को यहाँ पे क्या करना है कि अपना साइट का टाइटल यहाँ पे डाल सकते हैं और यहाँ पे अपना टैगलाइन डाल सकते हैं, जो भी आपके restaurant का टैगलाइन है आप यहाँ पे डाल दीजिए। उसके बाद दोस्तों आपको थोड़ा सा नीचे आना होता है और नीचे में आएंगे तो यहाँ पे एनीवन can registered का ऑप्शन है, इसको भी आप इनेबल कर दीजिए। और साथ में दोस्त आपको यहाँ पे आना है टाइम जोन पे, और टाइम जोन पे आने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पे एशिया के अंदर आना है और एशिया के अंदर आपको कोलकाता को सेलेक्ट कर लेना है। देखिए यहाँ पे कोलकाता है, इसे हमने सेलेक्ट कर दिया और यहाँ पे सेव चेंजेस पे क्लिक कर दिया। यहाँ पे हम लोगों का टाइम सेटिंग हो गया। उसके बाद हम लोग यहाँ पे परमालिंक्स पे आएंगे। परमालिंक पे आने के बाद दोस्तों अपने को यहाँ पे पोस्ट नेम पे क्लिक करना है और यहाँ पे सेव चेंजेस पे क्लिक कर देना। इतना काम करना है दोस्तों अपने को WordPress इंस्टॉल करने के बाद। अब हम लोग अपने website का एक बार होम पेज को चेकअप कर लेंगे कि हम लोगों का website का होम पेज किस तरह से दिख रहा है। हम जो, जो डिज़ाइन आपको दिखाए हैं उस डिज़ाइन को करने के लिए दोस्तों अपने को क्या क्या चीज़ की रिक्वायरमेंट पड़ेगी सारे चीज़ बताने वाले हैं और बहुत ही आसान तरीका बताने वाले हैं। अब यहाँ पे हम दोस्त आएंगे अपीयरेंस पे और यहाँ पे थीम्स पे क्लिक कर देंगे। हम लोगों का जो लुक है कुछ इस तरह से है, लेकिन दोस्त हम लोगों का जो अपने website का लुक देना है कुछ इस तरह से देना है। तो यहाँ पे हम लोग यहाँ पे अपने website पे आ जाते हैं और यहाँ पे तीन थीम जो दोस्त आप देखेंगे यहाँ पे इंस्टॉल है। यहाँ पे हम लोग तीनों थीम में से कोई भी थीम इंस्टॉल यूज़ करने वाले नहीं है। यहाँ पे ऐड न्यू थीम पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे दूसरा एक थीम इंस्टॉल करेंगे। आप यहाँ पे अस्ट्रा सर्च कर सकते हैं, यहाँ पे अस्ट्रा सर्च कर लीजिए। अस्ट्रा सर्च करेंगे तो दोस्त आपको यहाँ पे अस्ट्रा थीम मिल जाएगा। अब यहाँ पे इस वाले अस्ट्रा थीम को यहाँ पे इंस्टॉल करना है। यहाँ पे सारे प्रोसेस मैं फ्री में बताने वाला हूँ। यहाँ पे कोई भी थीम आपको प्लगइन्स आपको बाय करने की जरूरत नहीं है। अगर मान लीजिए कि अगर आप अपने website में कुछ कस्टम डिजाइन देना चाहते हैं तो उसके लिए दोस्त आपको एलिमेंटर प्रो बाय करना पड़ेगा। तो एलिमेंटर प्रो बाय कर सकते हैं दोस्त, आप थीम राजा डॉट कॉम की साइट पर आ जाइएगा, यहाँ से कोई भी जीपीएल लाइसेंस में थीम और प्लगइन बहुत ही कम प्राइस में आप बाय कर सकते हैं। तो यहाँ पे अगर आप एलिमेंटर सर्च करेंगे, अब हमने यहाँ पे सर्च कर दिया एलिमेंटर प्रो, तो दोस्त आप देखेंगे कि यहाँ पे एलिमेंटर प्रो पेज बिल्डर आता है जो कि मात्र आपको निन्यानवे रुपये में आपको यहाँ से मिल जाता है जीपीएल लाइसेंस। अगर आप ओरिजिनल लाइसेंस के, के साथ चाहते हैं बाई करना तो ओरिजिनल लाइसेंस के, के भाई साथ आपको यहाँ पे एलिमेंटर प्रो मिल जाता है। अब यहाँ पे फ्री में दोस्त आपको दिख रहा है कि यहाँ पे जीरो जीरो रुपीज हो रहा है, इसलिए शो हो रहा है क्योंकि दोस्त मैं यहाँ पे मेंबरशिप ले रखा हूँ ना, इसलिए शो हो रहा है। तो मैं यहाँ पे इसको फ्री में भी डाउनलोड कर सकता हूँ। अगर दोस्त आप चाहते हैं किसी भी प्रकार का हमसे website बनवाना तो दोस्त आपको यहाँ पे सर्विसेज पे क्लिक करना है। थीम राजा डॉट कॉम की साइट पे आने के बाद यहाँ पे सर्विसेज पे आप क्लिक करेंगे और यहाँ पे बहुत सारे आपको टेम्पलेट्स आपको देखने को मिल जाएगा। तो यहाँ पे कोई भी टेम्पलेट, जो भी टेम्पलेट आपको पसंद आए उस टेम्पलेट को आप ऑर्डर कर दीजिएगा। दोस्त हम लोग यहाँ पे इस तरह की website बना के आपको बहुत ही कम समय में दे देते हैं। तो अब यहाँ पे चलते हैं अपने टॉपिक पे आते हैं। टॉपिक पे आने के बाद दोस्त हम लोगों ने यहाँ पे थीम को इंस्टॉल किया था। अब यहाँ पे एक्टिवेट पे क्लिक कर देंगे। अब यहाँ पे थीम को इंस्टॉल करने के बाद दोस्त अपने को यहाँ पे क्या करना है कि इस तरह का एक ऑप्शन मिलेगा, build your dream site in minutes. अपने को यहाँ पे लेट्स स्टार्ट स्टार्टर टेम्पलेट्स पे क्लिक कर देना है। तो यहाँ पे दोस्त आप देख पा रहे हैं यहाँ पे मैंने स्टार्टर टेम्पलेट्स को यहाँ पे इंस्टॉल कर लिया है।
एक बार दोस्त अपना चाहें तो अपने वेबसाइट को एक बार रिफ्रेश कर लीजिए। इससे क्या होगा कि यहाँ पे और भी एक्स्ट्रा ऑप्शन यहाँ पे शो होना शुरू हो जाएगा। अब यहाँ पे दोस्त आपको देखिए ऑप्शन दिखने को मिलेगा यहाँ पे अस्ट्रा का। अब यहाँ पे अस्ट्रा के डैशबोर्ड पे आपको क्लिक कर देना है। अब यहाँ पे आप अस्ट्रा के डैशबोर्ड पे आएंगे तो यहाँ पे आपको स्टार्टर टेम्पलेट्स का एक ऑप्शन दिखेगा, यहाँ पे आपको क्लिक करना है। अब यहाँ पे स्टार्टर टेम्पलेट पे क्लिक करने के बाद दोस्तों अपने को दो ऑप्शन आता है। पहला जो ऑप्शन आता है एआई वेबसाइट बिल्डर और दूसरा आता है क्लासिक स्टार्टर टेम्पलेट। तो दोस्तों यहाँ पे हम एआई के माध्यम से नहीं बताने वाले हैं, यहाँ पे हम क्लासिक स्टार्टर टेम्पलेट के माध्यम से बताने वाले हैं। तो यहाँ पे क्लासिक के सामने बिल्ड विथ टेम्पलेट्स पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे दोस्त अपने को सर्च करना है रेस्टोरेंट। रेस्टोरेंट सर्च करने के बाद दोस्त अपने को यहाँ पे बहुत सारे टेम्पलेट्स यहाँ पे देखने को मिलेगा। अब यहाँ पे जो भी आपको डिजाइन पसंद है, जो भी टेम्पलेट आपको पसंद है रेस्टोरेंट के लिए, तो दोस्त आप उस टेम्पलेट को यहाँ पे यूज कर सकते हैं। यहाँ पे देख सकते हैं बहुत सारे टेम्पलेट्स आपको दिख रहा है, तो जो भी आपको पसंद आए आप उस टेम्पलेट को यूज कर सकते हैं। यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे मान लीजिएगा अगर आप इस टेम्पलेट को यूज़ करना चाहते हैं तो इस पे आपको क्लिक करना है और यहाँ पे अपने को यहाँ पे अपने जो रेस्टोरेंट का लोगो है उस लोगो को यहाँ पे अपलोड करना है। तो यहाँ पे सेलेक्ट फाइल पे क्लिक करेंगे। अब यहाँ पे हम एक लोगो को अपलोड कर लेते हैं। अब यहाँ पे सेलेक्ट कर लेंगे लोगो को और लोगो सेलेक्ट करने के बाद दोस्तों आप देखेंगे कि यहाँ पे लोगो चेंज हो चुका है। अब यहाँ पे फॉन्ट फैमिली है, अगर आप जो भी फॉन्ट फैमिली रखना चाहें उसे आप रख सकते हैं। और यहाँ पे कलर कॉम्बिनेशन है, जो भी आप कलर कॉम्बिनेशन रखना चाहें आप उसे रख सकते हैं। और यहाँ पे उसके बाद कंटिन्यू पे क्लिक कर दीजिए। उसके बाद अपना यहाँ पे अपना पर्सनल डिटेल्स अपने को डालना है, जो भी आपका नाम है, ईमेल आईडी यहाँ पे फिल कर दीजिए। उसके बाद यहाँ पे I am beginner पे क्लिक कर दीजिए और यहाँ पे my self कर लीजिए और यहाँ पे सबमिट बिल्ड माई वेबसाइट पे क्लिक कर दीजिए। यहाँ पे थोड़ा सा समय लगेगा। उसके बाद दोस्त आपका जो वेबसाइट है बहुत ही कम समय में रेडी हो जाएगा। अब यहाँ पे दोस्त आप देखेंगे कि यहाँ पे हंड्रेड परसेंट कंप्लीट हो चुका है। तो आप यहाँ से व्यू your website पे भी क्लिक कर सकते हैं और विजिट डैशबोर्ड पे भी क्लिक कर सकते हैं। तो यहाँ पे हम डैशबोर्ड पे चलते हैं और यहाँ पे अपनी वेबसाइट का जो टेम्पलेट था, यहाँ पे जो होम पेज था, इसको रिफ्रेश करके यहाँ पे देख लेते हैं कि हम लोगों का जो डिज़ाइन था यहाँ पे चेंज हुआ है कि नहीं। तो दोस्त आप देख पाएंगे कि यहाँ पे हम लोगों का जो डिज़ाइन हम लोगों ने सेलेक्ट किया था वो बिल्कुल यहाँ पे चेंज हो चुका है और जो मैं शुरू में आपको डिज़ाइन दिखाया था उससे भी बेहतर यहाँ पे डिज़ाइन है। तो इसमें दोस्त आपको चेंजेस करना पड़ेगा। यहाँ पे चेंजेस करने के लिए दोस्त आपको यहाँ पे कस्टमाइज पे क्लिक करना पड़ेगा। कस्टमाइजेशन पे क्लिक करने के बाद दोस्त आप देखेंगे कि यहाँ पे हेडर बिल्डर मिल जाता है। अब इस हेडर के अंदर कोई भी चीज़ आपको चेंजेस करना है, जैसे कि साइट टाइटल या लोगो, तो आप यहाँ से चेंजेस कर सकते हैं। आपको यहाँ पे सेटिंग्स मिल जाता है, यहाँ पे फिर से दोबारा से टैगलाइंस भी आप डाल सकते हैं और यहाँ पे डिज़ाइन भी मिल जाता है, जो कि डिज़ाइन में आप लोगों का कलर सेट कर सकते हैं और यहाँ पे टाइटल भी सेट कर सकते हैं। उसके बाद दोस्त आप देखेंगे कि यहाँ पे प्राइमरी मेन्यू जो आता है, यहाँ पे होम मेन्यू और अबाउट कंटेंट्स, तो आप यहाँ से इसको मेंटेन कर पाएंगे। और तीसरा जो आता है यहाँ पे बटन आता है जो कि रिजर्वेशन का होता है। तो आप एक यहाँ पे कॉन्टेक्ट्स वाला जो फॉर्म होगा या तो कोई एक रिजर्वेशन वाला फॉर्म बनाएंगे और उसका लिंक यहाँ पे डाल देंगे, इस वाले सेक्शन पर डाल देंगे, तो कोई भी क्लिक करेगा तो वो फॉर्म ओपन हो जाएगा और वहाँ से कोई भी आपको ऑर्डर दे सकते हैं या तो अपना व्हाट्सअप का नंबर भी वहाँ पे डाल सकते हैं। तो यहाँ पे क्लिक करते ही व्हाट्सअप पे चला जाएगा, या तो आप कॉल कराना चाहें या आप फॉर्म को फिलअप कराना चाहें, जो भी आपके पास जो भी ऑप्शन हो आप उस यहाँ पे लिंक कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे करने के बाद दोस्त अपने को यहाँ पे बैक हो जाना है और यहाँ पे अपने को फुटर बिल्डर मिल जाता है, जो कि फुटर का जो लास्ट में अपने को ये सेक्शन मिलता है ना, ये फुटर बिल्डर के अंदर आता है ये वाला पूरा सेक्शन। तो यहाँ पे जो ऑप्शन है पहले विजिट्स वन पे हम क्लिक करेंगे। अब यहाँ पे टेलीफोन का आइकन है जिसे अगर आप चेंज करना चाहें तो कर सकते हैं। उसके बाद विजिट वन आता है। तो अब दोस्तों आप देखेंगे कि यहाँ पे कॉल फॉर जो ये वाला ऑप्शन है ना, तो आप यहाँ पे चेंज कर सकते हैं, जो भी आपका नंबर हो आप यहाँ पे अपना नंबर डाल सकते हैं। जैसे कि यहाँ पे हम डाल देते हैं तो यहाँ पे अपना नंबर चेंज हो चुका है। और यहाँ पे जो ऊपर वाले जो टेक्स्ट है ना, इस टेक्स्ट को आप यहाँ से चेंजेस कर पाएंगे। चेंजेस करने के बाद दोस्तों अपने को यहाँ पे H T M L one का ऑप्शन मिलता है। तो आप यहाँ पे जो चेक रिव्यू ऑन का ऑप्शन जो आ रहा है ना, तो आप यहाँ पे ये वाले चेंजेस कर सकते हैं। और यहाँ पे सोशल मीडिया का जो आइकन है तो आप यहाँ से चेंज कर सकते हैं। अब यहाँ पे फेसबुक पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे अपना फेसबुक का जो भी पेज है आप उस पेज को लिंक आप यहाँ पे डाल दीजिए, ट्विटर का लिंक आप यहाँ पे डाल दीजिए। उसके बाद इस तरह से आप इसको मेंटेन कर पाएंगे। उसके बाद लास्ट में आता है कॉपीराइट सेक्शन। अब यहाँ पे जो पावर्ड बाई आ रहा है, जो वेबसाइट का नाम सही आ रहा है, कोई दिक्कत नहीं है इसमें। अब यहाँ पे हम लोग इसको पब्लिश कर देंगे तो हेडर और फुटर का काम हो गया। अब चलिए होम पेज को बताते हैं कि उस होम पेज को हम लोग कैसे एडिट करेंगे। तो यहाँ पे अभी आप कट कर लेंगे। कट करने के बाद दोस्त अपने को यहाँ पे एडिट पेज का ऑप्शन आता है ना, तो इस एडिट पेज पे हम लोग क्लिक कर देंगे। अब यहाँ पे एडिट पेज पे क्लिक करने के बाद दोस्त आप देखेंगे कि यहाँ पे जो भी डिजाइन है ना, आप इस सारे को चेंजेस कर पाएंगे। बहुत ही आसान तरीका है इसको चेंज करने के लिए। तो दोस्त अपने को क्या करना है कि जिस भी सेक्शन को अपने को चेंज करना है ना, मान लीजिए इसको चेंज करना है, अगर आप चाहते हैं इस बैकग्राउंड का इमेज को हटाना, तो यहाँ पे आपको क्लिक करने के बाद दोस्त यहाँ पे जनरल सेटिंग्स मिल जाता है। उसके बाद यहाँ पे स्टाइल का ऑप्शन मिलता है, तो अपने को स्टाइल का ऑप्शन पे यहाँ पे इमेज का ऑप्शन मिलता है। तो इस इमेज को आप यहाँ से चेंज कर सकते हैं। यहाँ पे चेंज पे क्लिक करें और आपके पास कोई और इमेज है तो आप उसको यहाँ पे सेट कर सकते हैं। उसके बाद दोस्त अपने को यहाँ पे सेलेक्ट इमेज पे करके आप इस तरह से चेंज कर सकते हैं। और यहाँ पे दूसरा इमेज आता है, अब इन सारे इमेज को आप यहाँ से सेट कर सकते हैं, चेंज कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे कलर दे सकते हैं, शेडो दे सकते हैं, बॉर्डर्स बॉक्स शेडो दे सकते हैं। उसके बाद मान लीजिए जो एक टेक्स्ट लिखा हुआ है ना, तो इस टेक्स्ट को भी आप चेंज कर सकते हैं। जो भी आप यहाँ पे लिखना चाहें आप सिंपल से यहाँ पे लिख सकते हैं। जैसे कि हम अगर हम यहाँ पे लिख देते हैं तो इस तरह से आप चेंज कर सकते हैं। अब इसके बाद दोस्तों यहाँ पे जो दूसरा सेक्शन आता है, तो इस सेक्शन को भी जहाँ पे भी टेक्स्ट लिखा हुआ है कुछ इस तरह से आप चेंजेस कर सकते हैं। और यहाँ पे अगर आप कुछ और चीज़ देना चाहें तो सिर्फ सिंपल से आपको क्लिक करना है और यहाँ से इमेज चेंज करना है तो रिप्लेस इमेज पे क्लिक कीजिए और यहाँ पे मीडिया लाइब्रेरी का ऑप्शन पर आ जाइए और यहाँ पे जो भी इमेज देना चाहें आप कुछ इस तरह से यहाँ पे सेट कर सकते हैं। तो इस तरह से आपका इमेज भी चेंज हो जाएगा और हर हर एक चीज़ को चेंजेस कर पाएंगे। यहाँ पे जो भी टेक्स्ट है तो दोस्त आप यहाँ पे हर एक चीज़ को इसी तरह से मेंटेन कर पाएंगे, चेंज कर पाएंगे। जहाँ पे आपको चेंज करना है वहाँ पे सिंपल से आप क्लिक कीजिए और वहाँ पे उस टेक्स्ट को हटा के अपना टेक्स्ट डाल दीजिए। अब यहाँ पे रिव्यू सेक्शन है तो यहाँ पे देख देखेंगे कि यहाँ पे इमेज डाला हुआ है, तो यहाँ पे इमेज पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे इमेज चेंज करने का ऑप्शन आपको मिल जाएगा। तो इस तरह से इमेज को चेंजेस कर पाएंगे। और पूरे पेज को एडिट करने के बाद दोस्त अपने को क्या करना है कि सिंपल से यहाँ पे अपडेट पे क्लिक कर देना है। अपडेट पे क्लिक करने के बाद दोस्त आप यहाँ पेज को व्यू करके आप चेक कर सकते हैं। तो दोस्त आप इस तरह से पूरे पेज को आप एडिट कर पाएंगे। तो दोस्त आप इस तरह से अपने पेज को एडिट कर पाएंगे, अपने वेबसाइट के डिजाइन को बहुत ही आसानी से चेंज कर पाएंगे। तो मान लीजिए इस तरह से आपका अगर आ रहा है तो इसका फॉन्ट अगर छोटा कर देंगे, साइज कम कर देंगे तो ये एक सिंपल से एक लाइन में आ जाएगा। ओके दोस्त, अब यहाँ पे जो भी चीज़ें आप चेंज करेंगे वो सारे चीज़ यहाँ पे आ जाएगा। अब मान लीजिए कि किसी और पेज में आपको एडिट करना है, अगर ये मेन्यू वाले पेज में एडिट करना है या अबाउट अस वाले पेज में एडिट करना है तो उस पेज को आप ओपन कीजिए और सिंपल सा यहाँ पे एडिट पेज पे आप क्लिक कीजिए। और सेम दोस्त आप इसी तरह से यहाँ पे जो भी चीज़ें एडिट करना है सेम प्रोसेस है। आप इस तरह से यहाँ पे मेनू का जो आपका प्राइस है तो यहाँ पे इंडियन रुपीज़ का आइकन आप यहाँ पे डाल दीजिए। यहाँ पे इंडियन रुपीज़ का अगर आइकन सर्च करेंगे तो आपको गूगल पे बहुत आसानी से मिल जाएगा। <laughs> तो यहाँ पे मैंने इंडियन रुपीज़ का सिंबल सर्च कर लिया है। तो दोस्त आप देखेंगे कि यहाँ पे इंडियन रुपीज़ का जो सिंबल है ना, इसको आप कॉपी कर लीजिए इतना सा, और कॉपी करने के बाद आप यहाँ पे अपने पेज पे आ जाइए और यहाँ पे पेज पे आने के बाद यहाँ पे पेस्ट कर सकते हैं इस आइकन को, जो डॉलर का आइकन है यहाँ पे पेस्ट कर सकते हैं। तो यहाँ अपना यहाँ पे इंडियन रुपीज़ में आ चुका है, या तो I N R लिख सकते हैं या तो प्राइस जो भी लिखना चाहें आप लिख सकते हैं। तो इस तरह से चेंज कर सकते हैं पूरे पेज को, आप इस तरह से चेंज करके अपडेट कर दीजिए। तो इसमें कोई खास नहीं है दोस्त, आप बहुत ही आसानी से अपने पूरे वेबसाइट को डिज़ाइन कर पाएंगे। अगर कुछ नया लुक देना चाहें तो वो भी दे सकते हैं, बैकग्राउंड में जो भी इमेज चेंज करना चाहें तो चेंज कर सकते हैं। तो दोस्त आप इस तरह से अपने रेस्टोरेंट के लिए, अपने फूड शॉप के लिए बहुत ही आसानी से वेबसाइट बना सकते हैं और पब्लिश भी कर सकते हैं। तो दोस्त अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो दोस्त आप इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, साथ में प्यारा सा कमेंट कर दीजिए ताकि इस तरह की वीडियो बनाने में हमें मोटिवेशन मिलता रहे। और साथ में दोस्त अगर आप इस चैनल पे पहली बार आए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। और अगर आप टेलीग्राम चैनल और जो व्हाट्सएप चैनल को ज्वाइन करना चाहते हैं तो ज्वाइन कर लीजिए, क्योंकि जो भी लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन होता है ना मैं टेलीग्राम चैनल और व्हाट्सएप चैनल पे ही डालता रहता हूँ। तो दोस्त आपको सबसे पहले नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगा। तो चलिए दोस्त फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक जय हिंद।